हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बेसिक algebraic इक्वेशन को सॉल्व करना सीखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो पहली इक्वेशन हमारी है two x minus one is equal to nine. तो इसको हम किस तरीके से सॉल्व करेंगे? तो सबसे पहले जो भी आपकी कांस्टेंट टर्म है उनको हम राइट हैंड साइड लेकर आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर माइनस वन है, तो जब ये इधर आएगा राइट हैंड साइड तो इसका साइन चेंज होकर क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ बचेगा हमारे पास two x is equal to nine, ये वन इधर आकर क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा वन, ठीक है। तो यहाँ बचा हमारे पास two x is equal to ten. अब ये जो टू है इस एक्स से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो ये जो इधर आएगा तो ये क्या हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा। तो x is equal to आ जाएगा टेन बाय टू। इसको सॉल्व कर देंगे तो हमारे पास x की वैल्यू क्या आ गई, फाइव आ गई। तो इस इक्वेशन का जो सॉल्यूशन है वो फाइव है। सेकंड वाला देखते हैं। अब सेकंड में है y plus six is equal to three. तो यहाँ पर जो नंबर है ये प्लस में है, ठीक है, प्लस का सिक्स। तो जब इसको हम राइट हैंड साइड ले जाएंगे तो इसका साइन चेंज होकर माइनस में हो जाएगा। तो y is equal to क्या आ जाएगा, थ्री माइनस सिक्स। अब थ्री माइनस सिक्स क्या होता है, माइनस का थ्री होता है। तो इसका जो सॉल्यूशन आ गया है वो आ गया है माइनस का थ्री। आगे देखते हैं। अब थर्ड हमारे पास है टू वाई अपॉन में थ्री is equal to four. तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए यहाँ पर ये जो थ्री है डिवाइड हो रहा है, और अगर हम इसको राइट हैंड साइड लाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ आ जाएगा हमारा two y is equal to four into three. तो ये हो जाएगा two y is equal to twelve हो गया। और ये जो टू है, ये टू यहाँ मल्टीप्लाई है तो इधर आकर क्या हो जाएगा, ये डिवाइड हो जाएगा, मतलब इसके अपॉन में आ जाएगा। तो y is equal to आ गया ट्वेल्व अपॉन में टू। तो इसको सॉल्व कर देते हैं तो ये हमारा आ गया सिक्स। तो y की वैल्यू क्या होगी यहाँ पर, सिक्स हो जाएगी, ठीक है। फोर्थ वाला देखते हैं। यहाँ पर है सिक्सटीन अपॉन में x is equal to four. तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए यहाँ पर ये जो x है, ठीक है, ये x यहाँ डिवाइड हो रहा है तो इधर आकर क्या हो जाएगा, इधर मल्टीप्लाई होगा, तो हो गया sixteen is equal to four into x. ये हो गया। हमें तो x की वैल्यू निकालनी है, तो इस फोर को हम क्या करेंगे, इस साइड लेकर आएंगे। तो यहाँ मल्टीप्लाई है तो इधर आकर डिवाइड हो जाएगा, तो सिक्सटीन अपॉन में four is equal to x हो गया। तो इसको कैंसिल किया तो हमारे x की वैल्यू क्या होगी, फोर हो जाएगी। तो इसको सॉल्व करके हमारे पास x की वैल्यू फोर आ गई है। अब आगे देखते हैं। अब फिफ्थ वाला हमारे पास यहाँ ब्रैकेट दे रखा है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे। और ब्रैकेट को ओपन करने का तरीका क्या है, ये जो बाहर नंबर दे रखा होगा, कोई भी नंबर हो सकता है, ये हमारा अंदर दोनों से मल्टीप्लाई होगा, x से भी होगा और यहाँ ये जो सेकंड नंबर है इससे भी होगा। तो x से करेंगे मल्टीप्लाई तो ये थ्री एक्स हो जाएगा, साइन माइनस का ही रहेगा, थ्री इंटू वन करेंगे तो हमारा थ्री हो जाएगा, is equal to x plus का नाइन। अब यहाँ पर जो वेरिएबल है लेफ्ट हैंड साइड भी है और राइट हैंड साइड भी है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, वेरिएबल को एक साइड कर लेते हैं और ये जो कांस्टेंट टर्म है यहाँ माइनस थ्री है, माइनस थ्री को हम इधर ले जाते हैं, ठीक है। तो थ्री एक्स, ये प्लस का एक्स था हमारा राइट हैंड साइड, तो इधर आकर माइनस का एक्स हो गया, इज इक्वल टू यहाँ हम नाइन का नाइन रहेगा, माइनस थ्री को अगर हम राइट हैंड साइड लाएंगे तो ये प्लस का थ्री हो जाएगा, तो ये जाएगा हमारा two x is equal to twelve, so x आ जाएगा हमारा ट्वेल्व बाय टू। कैंसिल करेंगे टू से तो सिक्स आ जाएगा, तो इसको सॉल्व करने के बाद एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, सिक्स हो जाएगी। अब ऐसे ही हम सिक्स वाला देख लेते हैं। अब x by two is equal to two by three है, ठीक है। तो इसको हम कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पर हमारे पास जो है टू डिवाइड हो रहा है तो सिंपल सा है, इसको इधर लाएंगे तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो x is equal to two upon में थ्री इंटू टू, तो x की वैल्यू आ गई टू टू ज़ फोर अपॉन में थ्री, तो ये ये आ गया इसका सॉल्यूशन। तो इस तरीके की इक्वेशन को हम इस तरीके से आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.